विदेशी बाजारों में गिरावट के चलते हफ्ते की शुरुआत में ही सोया तेल और सोयाबीन तिलहन के दामों में गिरावट दर्ज की गई, जबकि कच्चे पाम तेल की कीमतों में सुधार देखने को मिला। वहीं मलेशियाई एक्सचेंज में लगभग दो दशमलव दो पाँच फीसद की गिरावट थी, जबकि शिकागो एक्सचेंज लगभग एक फीसदी कमजोर रहा। फिलहाल देखा जाए तो विदेशों में गिरावट के रुख के बावजूद देश के तेल तिलहन बाजारों में कच्चा पाम तेल यानी सीपीओ, सोयाबीन और सूरजमुखी तेल के दाम में कोई भी कमी नहीं आई है। देश में सोयाबीन, जीगम और सूरजमुखी तेल के शुल्क मुक्त आयात की छूट दिए जाने के बाद से विदेशों में सूरजमुखी के भाव लगभग 400 डॉलर तक टूट चुके हैं, पर इसका कोई असर स्थानीय बाजारों पर नहीं दिखाई दिया। इसका मुख्य कारण एक सीमा में शुल्क मुक्त आयात की छूट दिए जाने के बाद तेल की सप्लाई का कम होना है, यानी शुल्क मुक्त आयात के इतर आयात का लगभग रुक सा जाना है। मिली जानकारी के मुताबिक देश में सूरजमुखी और सोयाबीन जीगम की प्रति माह लगभग ढाई लाख टन खाद्य तेल की मांग हो रही है। सरकार ने 20 लाख टन सूरजमुखी का शुल्क मुक्त आयात पूरे साल में करने की छूट भी दी है और यह छूट केवल उपभोक्ताओं के बीच वितरण करने वाली खाद्य तेल प्रसंस्करण कंपनियों को मान्य है, यानी हर महीने करीब एक लाख पैंसठ हजार टन के बराबर ही खाद्य तेल का आयात किया जा सकेगा। इससे खाद्य तेलों की मांग सप्लाई के मुकाबले अधिक हो जाती है और इससे अलग जो आयात होगा उस पर सात रुपये प्रति किलो का शुल्क अदा करना होगा। बाजार भाव सस्ते तेल के हिसाब से तय होगा तो शुल्क अदायगी के साथ अधिक लागत वाले तेल पर भी इसकी कीमत कम कीमत का दबाव आएगा। ऐसे में आयातक आगे के सौदों को खरीदने से बच रहे हैं, जिसके कारण बाजार में हल्के खाद्य तेलों की सप्लाई घट गई है और इससे कीमतें जैसे की तैसे बनी हुई हैं। Bureau report, market times TV.